हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे forfeiturofshares के बारे में। Forfeiturofshares होता क्या है और इस केस में एंट्रीज कैसे पास करते हैं वो समझेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं forfeiturofshares होता क्या है। देखो, जब कंपनी एक बार शेयर्स अलॉट कर देती है शेयर होल्डर को, तो कंपनी क्या करती है, इंस्टॉलमेंट में पैसा मंगवाती है, डिमांड करती है कि शेयर होल्डर से कि हमें शेयर्स का पैसा दो। तो कई बार क्या होता है, कुछ शेयर होल्डर दे नहीं पाते हैं कंपनी को शेयर्स की इंस्टॉलमेंट का पैसा। तो कंपनी क्या करती है, उन्हें एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड दे देती है कि आप इस टाइम के अंदर अंदर पैसा भिजवा दो। फिर भी शेयर होल्डर नहीं दे रहे हैं तो कंपनी क्या करेगी, कम से कम चौदह दिन का, फोर्टीन डेज़ का एक नोटिस लिख के देती है, शेयर होल्डर्स को भिजवाती है कि अगर तुमने पैसा नहीं भिजवाया है तो हम आपके शेयर्स को फॉरफिट कर देंगे, जब्त कर लेंगे। फिर भी शेयर होल्डर्स अगर पैसा नहीं दे रहे हैं जितना शेयर्स का बनता है कंपनी को देना, तो कंपनी क्या कर देती है, शेयर्स को फॉरफिट कर देती है, अपने अंडर ले लेती है, जब्त कर देती है। क्लियर है? इसे ही क्या कहते हैं, forfeiturofshares. अब इस केस में एंट्रीज कैसे पास होती हैं उसको हम समझेंगे एक एग्जाम्पल के थ्रू। एक पर्सन है चीकू, जिसके पास हंड्रेड शेयर्स हैं और एक शेयर का प्राइस है टेन रुपीज़। कंपनी ने एप्लीकेशन पे थ्री रुपीज़ मंगवाए हैं, चीकू ने पे कर दिया। कंपनी ने अलॉटमेंट पे टू रुपीज़ मंगवाए हैं, चीकू ने नहीं दिए। कंपनी ने फर्स्ट कॉल पे फिर टू रुपीज़ मंगवाए हैं, चीकू ने वो भी नहीं दिए। अब देखो, इस केस में कंपनी ने अभी तक कितने पैसे मंगवाए हैं, थ्री प्लस टू प्लस टू, कितने मंगवाए, सेवन रुपीज़ मंगवाए। ठीक है, शेयर का प्राइस कितना है, टेन रुपीज़, बट कंपनी ने अभी तक कितना पैसा मंगवा रखा है, सेवन रुपीज़। क्लियर। अब कंपनी क्या करती है, क्योंकि चीकू ने पैसा नहीं भिजवाया है तो कंपनी ने चीकू के शेयर्स को फॉरफिट कर दिया है। ठीक है, अब फॉरफिट हो रहा है तो उस केस में कंपनी क्या करती है, शेयर्स को कैंसिल कर देती है। जब शेयर्स इशू करती है कंपनी तो शेयर कैपिटल क्या होती है, क्रेडिट होती है। अब कंपनी शेयर्स को ख़त्म कर रही है, कैंसिल कर रही है, तो शेयर कैपिटल क्या होने वाली है, डेबिट। क्लियर? क्लियर है? शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट। कितने से डेबिट होगा, देखो कंपनी ने कितना पैसा मंगवाया है अभी तक, सेवन रुपीज़। टेन रुपीज़ मंगवाए हैं, नहीं मंगवाए हैं, तो शेयर कैपिटल कितने से बड़ी होगी, सेवन रुपीज़ से ही बड़ी होगी पर शेयर। तो शेयर कैपिटल अब घटाएंगे किससे, हंड्रेड शेयर्स मल्टीप्लाई बाय सेवन, तो सेवन हंड्रेड आ जाएगा। क्लियर है? अब क्रेडिट साइड पे क्या क्या आएगा वो देखो। देखो वो सभी इंस्टॉलमेंट्स का नाम आएगा जिनका पैसा चीकू ने नहीं दिया है।
क्यों आएगा? देखो, जब भी इंस्टॉलमेंट ड्यू होती है तो इंस्टॉलमेंट का अकाउंट क्या होता है? डेबिट होता है। अब उस अकाउंट को ख़त्म करना है, तो अब इस एंट्री में उस अकाउंट को क्या करेंगे हम? क्रेडिट करेंगे। एग्जाम्पल लेते हैं, जब चीकू से अलॉटमेंट का पैसा मंगवाया होगा कंपनी ने तो एंट्री क्या की होगी? Share allotment account debit to share capital account. अब अलॉटमेंट का अकाउंट जो डेबिट हुआ पड़ा है उसे ख़त्म करना है, तो इस एंट्री में अलॉटमेंट का अकाउंट क्या होगा? क्रेडिट हो जाएगा टू शेयर अलॉटमेंट अकाउंट। ठीक है, जब कंपनी ने फर्स्ट कॉल का पैसा मंगवाया होगा चीकू से तो क्या एंट्री की होगी? Share first call account debit to share capital account. अब फर्स्ट कॉल अकाउंट को जो डेबिट हुआ पड़ा है उसे अब ख़त्म करना है, क्योंकि इसके शेयर्स को ये कंपनी क्या कर रही है? ख़त्म कर रही है, फॉरफिट कर रही है। तो वो फर्स्ट कॉल अकाउंट जो डेबिट हुआ पड़ा है उसको ख़त्म कर रहा है, तो अब इस एंट्री में शेयर फर्स्ट कॉल अकाउंट क्या होगा? क्रेडिट होगा to share first call account. Clear है? अब देखो, चीकू ने हंड्रेड शेयर्स पे थ्री रुपीज़ दे रखे हैं, एप्लीकेशन का पैसा दे रखा है। ठीक है, अब कंपनी क्या करेगी? चीकू के शेयर्स को ख़त्म कर रही है, जब्त कर रही है। क्या कंपनी इन शेयर्स के पैसों को चीकू को वापस दे देगी? नहीं। गलती किसकी है? चीकू की है। चीकू ने कंपनी को परेशान किया है, तो कंपनी क्या करेगी? ये जो पैसा आया है उसको एक स्पेशल अकाउंट में डाल देगी। उस अकाउंट को कहते हैं शेयर फॉरफीचर अकाउंट। अब ये एक तरह से कंपनी का क्या हो रहा है? प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि कंपनी ने ना तो शेयर्स दिए हैं बट कंपनी के पास पैसा है। कितना पैसा आ रखा है इन शेयर्स पे? तीन सौ रुपये आ रखा है। तो कंपनी इन पैसों को किस में डाल देगी? शेयर फॉरफीचर अकाउंट में डाल देगी। प्रॉफिट है, प्रॉफिट का अकाउंट क्या होता है? क्रेडिट होता है, इसलिए शेयर फॉरफीचर अकाउंट भी क्या होगा? क्रेडिट होगा। क्लियर है? कितने से होगा? कितना पैसा आ रखा है? हंड्रेड शेयर्स पे थ्री रुपीज़ आ रखे हैं, तो शेयर फॉरफीचर अकाउंट में कितना पैसा जाएगा? थ्री हंड्रेड। क्लियर है? शेयर अलॉटमेंट अकाउंट में कितना पैसा जाएगा? हंड्रेड शेयर्स पे टू रुपीज़ नहीं आया तो टू हंड्रेड आ जाएगा। फर्स्ट कॉल अकाउंट में कितना पैसा आएगा? हंड्रेड शेयर्स पे टू रुपीज़ नहीं आया तो टू हंड्रेड आ जाएगा। क्लियर है ये एंट्री? एक तरीका तो ये है फॉरफिट की एंट्री करने का। दूसरा है जब company calls in arrear account को मेंटेन करती है, तो कंपनी क्या करती है? कॉल्स इन अरियर अकाउंट में वो सभी अमाउंट डाल देती है जो शेयर होल्डर से आना होता है। तो एंट्री क्या बनेगी? बस ये इंस्टॉलमेंट का जो अकाउंट है वो सभी नहीं आएंगे, उसकी जगह कॉल्स इन अरियर अकाउंट आ जाएगा और वो पैसा आ जाएगा जो शेयर होल्डर से नहीं आया। दो सौ प्लस दो सौ, चार सौ। ठीक है। अगर company calls in arrear account को मेंटेन करती है तो इंस्टॉलमेंट के नाम लिखने की तो ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि उसकी एंट्रीज कैंसिल की तो पहले ही हो चुकी है। अब कंपनी को क्या करना है? कॉल्स इन अरियर अकाउंट को ख़त्म करना है। तो कॉल्स इन अरियर अकाउंट जब कंपनी ने बनाया होगा, मेंटेन किया होगा, तब उसे क्या किया होगा? डेबिट किया होगा। अब उस अकाउंट को ख़त्म करना है तो अब कंपनी क्या करेगी? कॉल्स इन अरियर अकाउंट को क्रेडिट करेगी। कितने से क्रेडिट करेगी? जितना पैसा नहीं आया है। तो टू रुपीज़ इस पर नहीं आया, टू रुपीज़ इस पर नहीं आया, तो टोटल कितना नहीं आया? फोर रुपीज़ नहीं आया। कितने शेयर्स पे? हंड्रेड शेयर्स पे, तो फोर हंड्रेड आ जाएगा।
क्लियर है? अब हम करेंगे सेकंड केस जिसमें कंपनी उन शेयर्स को फॉरफिट कर रही है जो कंपनी ने प्रीमियम पे इशू किए थे। ठीक है, इसमें दो सिचुएशन होती है, एक है कि कंपनी को प्रीमियम मिल चुका है, दूसरा कंपनी को प्रीमियम नहीं मिला है। एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एक पर्सन है चीकू जिसके पास कंपनी के है हंड्रेड शेयर्स और एक शेयर का प्राइस है फोर्टीन रुपीज़, जिसमें से टेन रुपीज़ क्या है शेयर का फेस वैल्यू है और फोर रुपीज़ है प्रीमियम। कंपनी पैसा मंगवा रही है चार इंस्टॉलमेंट में, एप्लीकेशन के टाइम मंगवा रही है थ्री रुपीज़, अलॉटमेंट पे मंगवा रही है सेवन रुपीज़, जिसमें से फोर रुपीज़ क्या है प्रीमियम है और शेयर का हिस्सा कितना हो जाएगा थ्री रुपीज़। ठीक है, फर्स्ट कॉल पे कंपनी मंगवा रही है टू रुपीज़ और फाइनल कॉल पे कंपनी मंगवा रही है टू रुपीज़। चीकू ने एप्लीकेशन का पैसा भी सारा दे दिया है, अलॉटमेंट का भी सारा पैसा दे दिया है, बट चीकू ने फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं दिया है, फाइनल कॉल का पैसा नहीं दिया है, जिसके कारण कंपनी उसके शेयर्स को क्या कर रही है, फॉरफिट कर रही है। ठीक है, अब देखो इस केस में कंपनी ने प्रीमियम मंगवाया है फोर रुपीज़ अलॉटमेंट के टाइम पे और चीकू ने अलॉटमेंट का सारा पैसा दे दिया है। इसका मतलब चीकू ने प्रीमियम दे दिया है। जब भी कंपनी को प्रीमियम मिल जाता है उसके बाद कंपनी उस अकाउंट को छेड़ती नहीं है, मतलब फॉरफीचर की जब एंट्री होगी उसमें प्रीमियम का जो अकाउंट है वो डेबिट नहीं होने वाला है, प्रीमियम के अकाउंट को कंपनी छेड़ेगी ही नहीं। क्लियर है? तो एंट्री क्या बनेगी वो देखो, share capital account debit to, कौन सी इंस्टॉलमेंट नहीं आई है, फर्स्ट कॉल नहीं आया, फाइनल कॉल नहीं आया, to share first call account, to share final call account. Company के पास कितना पैसा आ चुका है वो किस अकाउंट में जाता है, टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट में। कितना कितना पैसा आएगा अब वो देखते हैं। कितने शेयर फॉरफिट हो रहे हैं, हंड्रेड शेयर्स, और एक शेयर का प्राइस कितना है टेन रुपीज़, एक शेयर की फेस वैल्यू। शेयर कैपिटल में क्या होता है, सिर्फ शेयर्स का जो हिस्सा होता है वो आता है। ठीक है, और कंपनी दस के दस रुपये मंगवा चुकी है तो यहाँ पे कितना आ जाएगा टेन। ठीक है, सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट को हम नहीं छेड़ेंगे क्योंकि कंपनी के पास प्रीमियम आ चुका है। ठीक है, प्रीमियम के अकाउंट को बिल्कुल भी नहीं छेड़ा जाएगा, उसको बिल्कुल नेग्लेक्ट कर दो। ठीक है, फर्स्ट कॉल पे कंपनी को कितना पैसा नहीं आया है, टू रुपीज़ नहीं आया हंड्रेड शेयर पे, तो टू हंड्रेड आ गया। फाइनल कॉल पे कंपनी को कितना पैसा नहीं आया, टू रुपीज़ नहीं आया हंड्रेड शेयर पे, तो टू हंड्रेड आ गया। कंपनी को कितना पैसा मिला है चीकू से, देखो तीन रुपये तो एप्लीकेशन के मिले हैं, प्लस अलॉटमेंट पे कितने पैसे मिले हैं शेयर के, टोटल कंपनी ने सात रुपये मंगवाए हैं, जिसमें से फोर रुपीज़ क्या है, प्रीमियम है। और मैंने क्या कहा था, प्रीमियम जब एक बार मिल जाता है उसको कंपनी बिल्कुल साइड पे रख देती है, उस अकाउंट को नहीं छेड़ती है, तो प्रीमियम को तो पूरा इग्नोर कर दो। इस सात रुपये में शेयर का कितना हिस्सा है, थ्री रुपीज़ है। ठीक है, इसका मतलब कंपनी के पास पर शेयर कितने रुपीज़ आए हैं? सिक्स रुपीज़ आए हैं। और जो पैसा कंपनी के पास आ जाता है फॉरफिटेड शेयर का, वो किस अकाउंट में जाता है? शेयर फॉरफीचर अकाउंट में जाता है। सिक्स रुपीज़ पर शेयर आया और कितने शेयर फॉरफिट हो रहे हैं? हंड्रेड। तो सिक्स इंटू में हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड। क्लियर है? सेकंड केस है कि जब कंपनी ने प्रीमियम मंगवाया है बट कंपनी को प्रीमियम नहीं मिला है, तो इस केस में तो कंपनी को फॉरफीचर के टाइम पे प्रीमियम अकाउंट को छेड़ना ही पड़ेगा, क्योंकि जब कंपनी ने प्रीमियम मंगवाया होगा तो प्रीमियम का अकाउंट क्या किया होगा? क्रेडिट किया होगा। अब प्रीमियम आया ही नहीं है तो फॉरफीचर के टाइम पे उस अकाउंट को कंपनी को क्या करना है? ख़त्म करना है। तो प्रीमियम का अकाउंट फॉरफीचर की एंट्री में क्या होगा? डेबिट हो जाएगा। क्लियर है? तो सेम एग्जाम्पल लेते हैं। इस केस में हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि चीकू ने अलॉटमेंट का पैसा भी नहीं दिया है। अगर अलॉटमेंट का पैसा ही नहीं दिया तो प्रीमियम भी नहीं दिया, इसका मतलब। तो फॉरफीचर की एंट्री क्या बनेगी वो देखते हैं। शेयर कैपिटल अकाउंट होगा डेबिट। अब सिक्योरिटी प्रीमियम नहीं आया, जब सिक्योरिटी प्रीमियम मंगवाया था, ड्यू किया था, तब क्या उस अकाउंट को किया था? क्रेडिट। आया नहीं है, अब उस अकाउंट को ख़त्म करना है, तो अब सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट क्या होने वाला है? Debit. Securities premium reserve account हो जाएगा डेबिट। अब क्रेडिट साइड पे क्या क्या आएगा? वो सभी इंस्टॉलमेंट्स के नाम आ जाएंगे जो चीकू ने पे नहीं की है। To share allotment account, to share first call account, to share final call account. एक और अकाउंट क्रेडिट होता है, वो क्या होता है? वो पैसा जो चीकू ने पे किया है वो किस अकाउंट में डालते हैं? फॉरफीचर अकाउंट में। To share forfeiture account. Clear है? डेबिट कौन से अकाउंट को करना है, क्रेडिट कौन से अकाउंट को करना है। अब अमाउंट्स देखते हैं, ठीक है। शेयर कैपिटल अकाउंट कितने से डेबिट होगा? हंड्रेड शेयर्स फॉरफिट हो रहे हैं और एक शेयर की फेस वैल्यू क्या है? टेन रुपीज़ है। कंपनी ने दस रुपये का शेयर है, मतलब face value nominal value share की क्या है? टेन रुपीज़, और सारा टेन का टेन मंगवा रखा है, ठीक है। तो शेयर कैपिटल कितने से डेबिट होगी? हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय टेन, थाउजेंड से, ठीक है। सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट कितने से डेबिट होगा? प्रीमियम कितना है? फोर रुपीज़। कितने शेयर्स पे मंगवाया था? हंड्रेड शेयर्स पे, तो कितना आ जाएगा? फोर हंड्रेड, ठीक है। शेयर अलॉटमेंट अकाउंट कितने से क्रेडिट होगा? सेवन रुपीज़ मंगवाया था कंपनी ने, कितने शेयर्स पे? हंड्रेड शेयर्स पे, नहीं आया तो अब उसका अकाउंट वो क्या कर रही है? क्रेडिट कर रही है, तो यहाँ आ जाएगा सेवन हंड्रेड। फर्स्ट कॉल कितने से क्रेडिट होगा? Two rupees multiply by hundred, two hundred. Final call two rupees multiply by hundred, two hundred. Share forfeiture account में कितना पैसा आया है? चीकू ने कितना पैसा पे किया है? सिर्फ एप्लीकेशन का पैसा दिया है, और एप्लीकेशन पे कंपनी ने कितना पैसा मंगवाया है? थ्री रुपीज़ मंगवाया है। Three rupees multiply by hundred, three hundred. Clear है?